Smudges का क्या अर्थ होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Smudges का दो तरीके से इस्तेमाल किया जा सकता है। एक तो स्मज का प्लूरल यानी बहुवचन होता है Smudges, यानी कि एक से ज़्यादा स्मज को हम Smudges कहते हैं। और स्मज का अर्थ होता है दाग, धब्बा, कलंक, चित्र, फोटो या मिट्टी का चिन्ह। तो एक से ज़्यादा दागों, धब्बों, कलंकों को हम Smudges कह सकते हैं। इसके अलावा इसका वर्ब के रूप में भी इस्तेमाल किया जाता है। तो वर्ब के रूप में स्मज का इस्तेमाल जब हम प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में ही, she, it या सिंगुलर थर्ड पर्सन के साथ करते हैं तो रूल के अकॉर्डिंग इसके साथ एस लगाते हैं, जिससे Smudges बनता है। और Smudges का अर्थ होता है कि स्मज करता है या करती है। और स्मज करने का अर्थ होता है गंदा करना, धब्बा लगाना, फैल जाना, मिट्टी लपेटना, काला करना, रगड़ने पर छूटने वाला, यश में धब्बा लगाना यानी कि कलंक लगाना या धब्बा डालना। तो Smudges का अर्थ हुआ कि गंदा करता है या करती है, धब्बा लगाता है या लगाती है, या इसी तरीके से कलंक लगाता है या लगाती है, लगा देता है या लगा देती है। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि इस अफवाह में सच्चाई के धब्बे हैं तो आप कहेंगे this rumour contains smudges of truth, this rumour contains smudges of truth. या अगर आप ये कहना चाहें कि पृष्ठ पर गहरे धब्बों से ढका एक नक्शा था तो आप कहेंगे the page carried a map covered in dark smudges, the page carried a map covered in dark smudges.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।